Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं जो कि aiims bsc nursing की ओपन राउंड की काउंसलिंग के रिगार्डिंग रहने वाला है। तो aiims bsc nursing की जो ओपन राउंड की काउंसलिंग है वो आज से स्टार्ट हो चुकी है और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कैसे करना है उस पर मैं कल मॉर्निंग में वीडियो अपलोड कर दूंगा, तो देख लेना, ठीक है। एंड आज एक्चुअली मेरे को टाइम नहीं मिल पाया, इसलिए मैं वीडियो ये वाली जो है वो अभी अपलोड कर रहा हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि जो ओपन राउंड की काउंसलिंग है उसका प्रोसेस किस तरीके से रहने वाला है, कितनी पेमेंट आपको करनी है, क्या पूरा प्रोसेस रहेगा सीट एलोकेशन होने का, ठीक है, और किस तरीके से इसके लिए अप्लाई करना है और किस किस चीज़ की आपको नीड होगी। तो सभी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में कंप्लीटली डिस्कस करने वाले हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, ठीक है। तो बाकी शेड्यूल के बारे में मैंने बता दिया था, आज से स्टार्ट हो चुका है 14 सितंबर से और 19 सितंबर रजिस्ट्रेशन करने की लास्ट डेट है और इसका जो रिजल्ट है वो 23 सितंबर को आएगा, ठीक है। और वेकेंट सीट पोजीशन पे मैं अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको बता दूंगा कि कहाँ किस कॉलेज में कितनी कितनी सीटें कैटेगरी वाइज खाली हुई हैं, ठीक है। तो 173 जो है वो अभी टोटल सीट्स हैं जो अभी खाली हैं, और बाकी अगर ओपन राउंड से पहले किसी और का भी रिजाइनेशन आ जाता है जिनको फर्स्ट और सेकंड राउंड में सीट अलॉट हुई है तो वो सीट्स का नंबर बढ़ भी सकता है। बट अभी आप मान के चलो कि 173 इन टोटल हैं जो सीट्स अभी वेकेंट पड़ी हुई हैं ओपन राउंड की काउंसलिंग के लिए। तो काफी अच्छा खासा नंबर है यहाँ पे, ठीक है। लगभग मान के चल सकते हो टोटल सीट्स की लगभग 15 से 20% सीटें जो हैं वो यहाँ पर अभी खाली हैं, ठीक है। तो काफी अच्छा मौका है सभी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर सीट लेने का। तो जो भी एलिजिबल हैं वो भाई अप्लाई जरूर करना, पार्टिसिपेट जरूर करना, भले आपको सीट मिले या ना मिले, बट ट्राई जरूर कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर है process of counselling, online seat allocation for open round of BSc honours nursing course August 2023 session will be held as per following process, ठीक है। तो पूरा प्रोसेस अभी देखते हैं, और ये प्रोसेस जो है पूरा ऑनलाइन मोड में ही होगा, ऑफलाइन मोड में नहीं होगा, जैसे 2 साल पहले हुआ करता था, तो अभी जो है ऑनलाइन ही होने लग गया है, ठीक है। उसके बाद है पहला, Candidate holding a seat in previous round of online seat allocation is not eligible to participate in open round of seat allocation if his या her resignation is not accepted till 19th of September till 5 p.m. In case any later stage it is found that the candidate was holding a seat at the time of choice filling, his or her candidature will be cancelled and penalty will be imposed as per rule. ठीक है, कहने का मतलब है मान लो फर्स्ट या सेकंड राउंड में आपको कोई भी कॉलेज अलॉट हो गया, ठीक है, आपने एडमिशन ले लिया है, आप अभी किसी भी एम्स में पढ़ाई कर रहे हो, अपने फर्स्ट ईयर में हो, अभी 2023 में आपका एडमिशन हुआ था, तो आप भी जो है यहाँ पर ओपन राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए एलिजिबल हो, लेकिन सिर्फ एक ऐसी कंडीशन में जब आप क्या करते हो 19 सितंबर 2023 शाम को 5 बजे से पहले पहले अगर आप अपना एडमिशन अपने वहां जो पुराना वाला जो कॉलेज है जो कि आपको फर्स्ट या फिर सेकंड राउंड में अलॉट हुआ है और वहां पर आपने एडमिशन लिया था, तो वो वाली सीट अगर आप वहां से कैंसिल करवा देते हो अपने यहाँ पर जो आपका एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है वहां से अगर आप कैंसिल करवा देते हो तो उस केस में आप एलिजिबल हो जाओगे ओपन राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए। लेकिन अगर आपकी सीट किसी तरीके से वहां से कैंसिल नहीं होती और आप यहां पर अप्लाई कर भी देते हो तो आपके ऊपर पेनल्टी भी लग सकती है। तो अगर जब आपकी वहां पर आपको सीट कैंसिल करवानी है तो उनसे सीट रिजाइनेशन लेटर जो है या जो भी लेटर वो देंगे, मतलब इस चीज का एक्सेप्टेंस देखेंगे कि भाई आपकी जो सीट है वो कैंसिल हो गई है, वो वहां से लेना बहुत जरूरी है। अगर आप वो नहीं लोगे तो आप समझ लो आपके साथ कुछ भी हो सकता है फिर, ठीक है। उसके बाद है candidates who were qualified in result notification number this dated 28/6/2023 in the entrance examination of BSc Honours Nursing held on 12/6/2023 are eligible to apply online and fill choices या preferences of institutes for online seat allocation of open round, ठीक है। तो देखो ये थोड़ा सा अलग है इस बार, ये मतलब क्या कह रहे हैं कि जिनका नाम उस पीडीएफ के अंदर था, यानी कि जब रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था तो रिजल्ट डिक्लेयर की एक पीडीएफ आई थी, उस पीडीएफ में आप सभी ने अपना रोल नंबर देखा होगा एंड उसके आगे आप सभी की रैंक लिखी हुई थी, ठीक है। तो उस पीडीएफ में जिस जिस कैंडिडेट का रोल नंबर था सिर्फ वही कैंडिडेट्स यहां पर ओपन राउंड में अप्लाई कर सकते हैं, बाकी कैंडिडेट्स अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो जिन कैंडिडेट्स का रोल नंबर उस वाली पीडीएफ में नहीं था जो रिजल्ट वाली पीडीएफ आई थी, और उन्होंने अपना जो इंडिविजुअल रिजल्ट है वो अलग से बाद में वेबसाइट पर खुद से चेक किया था, तो वो ऐसे कैंडिडेट्स बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं होंगे ओपन राउंड में, ठीक है। कहने का मतलब साफ साफ यही है कि ओपन राउंड में सिर्फ वो कैंडिडेट्स एलिजिबल है जो मान लो अगर आप एस सी एस टी से हो तो फोर्टी, फोर्टी या फिर फोर्टी प्लस आपके जो है, अ, परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए या मिनिमम मार्क्स होने चाहिए। और अगर आप ओबीसी से हो तो आपके 45 प्लस होने चाहिए, ओबीसी ईडब्ल्यूएस, और बाकी आप जनरल से हो तो 50 या फिर 50 प्लस होने चाहिए, ठीक है। तो बस कहने का मतलब ये था। और उसके बाद यहां पर, अ, और एक चीज और बता दूं, मान लो अगर ओबीसी ईडब्ल्यूएस का कोई कैंडिडेट था और उनके मार्क्स ओबीसी या ईडब्ल्यूएस के अकॉर्डिंग क्वालिफाइड थे, लेकिन बाद में अगर सपोज उनको ये पता लगता है कि उनका जो सर्टिफिकेट है AIIMS की तरफ से रिजेक्ट कर दिया गया था और उसके बाद वो क्या हुए काउंसलिंग से बाहर हो गए थे, तो वो अभी भी काउंसलिंग से बाहर ही रहेंगे, वो फिर भी एलिजिबल नहीं होंगे, भले ही उनका नाम उस पीडीएफ में क्यों ना हो, ठीक है। तो ये चीज भी मैंने आपके यहाँ पर क्लियर कर दिया। उसके बाद है candidates are required to log in to the candidate dashboard and click open round of seat allocation, ठीक है। तो आपको वही लॉगिन पेज पे जाना है, लॉगिन करोगे डैशबोर्ड पे जाओगे, वहां पे आपका ओपन राउंड सीट एलोकेशन का एक ऑप्शन रहेगा, उस पर क्लिक करना है। और उसके बाद जो है आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म वहां पर फिल करना होगा और जो भी प्रोसेस है वो आपका आगे का करना होगा। और उसके बाद है, ठीक है, तो देखो सिर्फ जो एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं उनके पास ही लॉगिन करने के बाद ही ओपन राउंड का ऑप्शन आएगा। मतलब ओपन राउंड का ऑप्शन हो सकता है सभी कैंडिडेट को दिख रहा हो, लेकिन क्लिक करके आगे प्रोसीड जब आप करोगे वो सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट्स के पास ऑप्शन, ऑप्शन आ रहा होगा जो सच में एलिजिबल होंगे। जो एलिजिबल नहीं होंगे वो आगे लिंक पर क्लिक करके प्रोसीड नहीं कर पाएंगे, ठीक है।
तो बस यही था। और उसके बाद आप रजिस्ट्रेशन वगैरह करके बस आपको डायरेक्टली क्या करनी है, चॉइस फिलिंग कर लेनी है एंड फिर आप चॉइसेस को लॉक कर सकते हो। लेकिन मैंने बताया चॉइसेस को लॉक भाई 18 सितंबर को करना, उससे पहले मत करना, ठीक है। Because अगर मान लो आपको चॉइसेस में कुछ भी चेंज करना होता है तो आप कर सकते हो 18 सितंबर तक, अगर आप 18 सितंबर को लॉक करते हो, because 19 last date है एंड लॉक करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो आपका कंपटीशन थोड़ा सा कम करेगी, वो ये कि the candidates are required to deposit the amount of rupees 25,000 for BSc honours nursing through electronic mode as security deposit on link available at candidate my page, ठीक है। तो देखो यहाँ पर ये जो इन्फॉर्मेशन है ना, ये कान खोल के अच्छे से सुन लेना, जो मैं इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पर बता रहा हूँ। पच्चीस हजार रुपए आपको ऑनलाइन पे करने होंगे अगर आपको ओपन राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है। अब ये पच्चीस हजार रुपए ये Security Deposit होता है, ठीक है। Security Deposit का मतलब ये है कि ये पच्चीस हजार अभी आपसे ले लिए जाएंगे, लेकिन बाद में आपको ये वापस हो जाएंगे। अब ये वापस दो केसेस में होंगे। पहला केस तो ये कि आपको ओपन राउंड में सीट अलॉट नहीं होती, तब भी आपको ये वापस होंगे। और दूसरा केस ये कि ओपन राउंड में अगर आपको सीट अलॉट हो जाती है और सीट अलॉट होने के बाद अगर आप एडमिशन ले लेते हो, तब उस केस में भी ये पच्चीस हजार रुपए वापस हो जाएंगे। लेकिन एक ऐसा केस है जहां पे पच्चीस हजार वापस नहीं होंगे, वो ये है कि आपने पार्टिसिपेट करा, पार्टिसिपेट करने के बाद आपको जो भी कॉलेज अलॉट होता है आप वहां जाके एडमिशन नहीं लोगे, ठीक है। क्लियर हो गया सभी को, ठीक है। और उसके बाद है the candidate can view the choice. हाँ, और एक और इंपॉर्टेंट चीज, ये जो पच्चीस हजार जमा करोगे ना ऑनलाइन जो पे करने, तो प्लीज आप अच्छे से सुन लो भाई, साइबर कैफे से अगर जाके आप ये करवा रहे हो ना, तो उनको अपना डेबिट कार्ड यूज करने को बोलना, मतलब हमारा वाला। अगर आप जा रहे हो तो आप उनको बोलना कि लो भैया मेरे डेबिट कार्ड से आप पेमेंट करो या मेरे क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करो, ठीक है। आप क्या करते हो, अगर मान लो आप ऐसा करोगे कि आप उनको कैश दोगे और वो अपने अकाउंट से करेंगे, तो भाई ये सोच लो पिछले साल ये धोखा मतलब दो चार लोगों के साथ हुआ था जो मेरे मतलब नजर में आया था कि साइबर कैफे वालों के पास अमाउंट आया लेकिन उन्होंने रिटर्न नहीं किया और उन्होंने बोल दिया कि अमाउंट आया नहीं है, क्योंकि इसका जो है कुछ भी क्लैरिफिकेशन एम्स की तरफ से नहीं आता, कोई भी मेल नहीं आता कि आपको अमाउंट क्रेडिट हो गया या नहीं हुआ है, ठीक है। ये क्रेडिट अपने आप हो जाता है जब आपकी काउंसलिंग खत्म हो जाएगी पूरी, तो काउंसलिंग खत्म होने के दो से तीन महीने में आ जाता है जहां तक है, ठीक है। तो आपको ध्यान भी रखना होता है। तो ये जो आपके पच्चीस हजार फंसने वाले हैं, तो भाई ये काफी टाइम के लिए भी फंस सकते हैं, मतलब आ तो जरूर जाएंगे अगर आप एलिजिबल होगे, लेकिन काफी ज्यादा टाइम भी लग सकता है, चार महीने भी लग सकते हैं ये ये पैसे वापस आने में आपके अकाउंट में, ठीक है। तो ये आते उसी बैंक अकाउंट में है जिस बैंक अकाउंट से आप पेमेंट करते हो, तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं आप जो पेमेंट करो अपने बैंक अकाउंट से ही करवाना, भले ही आप साइबर कैफे पे जाके ही पेमेंट क्यों ना करवा रहे हो। अगर आप साइबर कैफे वाले के अकाउंट से करवाओगे और उसके अकाउंट में वापस आए तो आपको कोई भी नोटिफिकेशन एम्स की तरफ से नहीं दिया जाता है। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है जो कैंडिडेट्स ने मेरे को ऑलरेडी बताया हुआ है, तो वो एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर इसीलिए कर रहा हूं ताकि ये गड़बड़ी आपके साथ बिल्कुल भी ना हो, ठीक है, तो पेमेंट जब करो उनको अगर साइबर कैफे से करवाना तो अपना क्रेडिट या डेबिट कार्ड दो, वरना खुद घर पे बैठ के कर लो तो उससे अच्छा कोई ऑप्शन है नहीं। ओके, ठीक है, तो ये ऑनलाइन आपको करना होगा। और ये सिक्योरिटी फीस इसीलिए ली जाती है कि भाई ओपन राउंड में हम आपको सीट तो दे देंगे, लेकिन अगर आपने सीट पर एडमिशन नहीं लिया तो एम्स का तो नुकसान हो जाएगा उसमें, तो उस केस में ये पच्चीस हजार रुपये फिर आपको वापस नहीं किए जाते। ठीक है, और उसके बाद है बस फिर और कुछ नहीं है। आ, फिर जब आपका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आने के बाद अगर मान लो आपको एम्स कॉलेज अलॉट हो जाता है तो वहां पर फिर एडमिशन का वही सेम प्रोसेस है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होंगे और बस इतने ही लेके जाना होगा। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हो गए, वहां जाके वेरीफाई कराओगे, वेरीफाई कराओगे अगर एडमिशन हो जाता है तो बस फिर आप जो हो एडमिट हो जाओगे कॉलेज में। एंड उसके बाद ये पच्चीस हज़ार रुपये जो है दो से चार महीने के अंदर अंदर आपके बैंक अकाउंट में आ जाएंगे जिससे पेमेंट की थी आपने। ठीक है, तो बस इतना ही था। और ये नीचे डॉक्यूमेंट्स लिखे हैं, ये जो आपको लेकर जाने होंगे एडमिशन के टाइम पे, तो ये मैं तब बता दूंगा जब रिजल्ट आएगा। ठीक है, बस और कुछ नहीं था, इतना ही इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। ठीक है, बाकी ये शेड्यूल रहा, पच्चीस से तीस के बीच में आपको एडमिशन करवा लेना होगा। तो ये आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है, एलिजिबिलिटी बता दी, प्रोसेस मैंने पूरा बता दिया। अब करना कैसे होगा, लिंक वगैरह कैसे मिलेगा और किस किस चीज़ का और ध्यान रखना होगा, चॉइस फिलिंग कैसे करनी चाहिए, इस पर मैं कल कल मॉर्निंग में जो है वीडियो अपलोड कर दूंगा, तो वो भी एक बार जरूर देख लेना। और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो। Okay, so thank you and have a nice day.